आज मैं उस मान, चिंतन और स्वेश्च विद्या को इसबस्ट कर रहा हूँ जो रिशियों ने कठो पनिशन में इसबस्ट की है अगर देखा जाए तो हमारे सास्त्रों में और उपनिशन में अपनिशन अपने आप में उज्वल ये लगकर अपनी तरह है जिसका एक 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 अक्षर अपने आप में अत्यमत महत्पून और दिव्य है क्योंकि इस उपनिशन में उन प्रस्टों के उत्तर खोजे गए हैं जिन प्रस्टों के उत्तर सामाने तरह विज्ञान और ज्ञान दोजों के पास नहीं है न ज्ञान उन चिंतन को समझ पाया है और विज्ञान तो उन चिंतन को समझ पाया है करता है कि विज्ञान तोई सीमा ऐसे जो केवल 25 द्रिश्टी से आदि को फूर्णता दे सकता है कि बत्तवां जीवनद को सुख देने की कोशिश कर सकता है जीवन के यत्отивल साब्स्थनों को भूंदिने में और यत्प से bushष्णे में विज्ञान सहाइक नहीं हो सकता है और जीवन के जिज़न प्रस्ण में धर, मदर्शन, नीमानसा, कई संब्रदाय है परन्तो मूल भूत प्रस्ण यह है कि जीवन क्या है, मर्थ्यों क्या है मुल बूद प्रस्ट नहीं है कि इस जीवन से पेड़े की सिधी क्या है इस मर्तियों के बाद की सिधी क्या है मुल बूद प्रस्ट नहीं है कि जीवन मर्तियों के बीच की सिधी क्या है और कड़व पदिशत में कि मनुश्ट के जीवन में क्या थेatin है प्रकार क्या है क्या हम किस पकार से जीवन जी रहे है वज जीवन है क्या हम सांस ले रहे हैं, संधान पैदा कर रहे हैं, दूसे काम कर रहे हैं, यह इसको जीवन कहते हैं, कटो कर शीर कहता है, यह जीवन नहीं है, जीवन तो बहुत दिल्ले लोग ही जी सकते हैं, लाख वर लोगों में से एक या दो व्यक्ति जीवन जीने की कला जानते हैं, औ किसको जीवन कहते हैं और जीवन और मर्त्यू दोनों एक ही सिख्य के दोनों पहलू है जहां जीवन है वहां मर्त्यू नहीं हो सकती है जहां मर्ट्यू है वहां जीवन की कर्थना की यह नहीं आ सकती जहां अंधिरा है वहां प्रकास कैसे हो सकता है और जहां प्रकास है वहां अंधिरा आई नहीं सकता है अगर प्रकास है अंधिरा नहीं आ सकता तो जीवन है तो मर्ट्यू नहीं आ सकती और मृत्यों नहीं आ सकती तो पर जीवन जीने का आम तरीकार सीख सकते हैं जीवन जीने की इक लए सेख सकते हैं हम स्मझ सकते हैं कि जीवन का मूल भूठ जिन दम तप्य तब क्या है को शिर्व येत वक्ड़ोमनिशत को अर्विति इउपनिशत कहा ए इसलिए तो कड़ोपनिशद को एक सेच इस पन उपनिशद काहा है और इसलिए कड़ोपनिशद में उन प्रस्त हम का विवीचन हुआ है जो जीवन और मर्त्यू जैसे अत्यन्त दुर्भूद और कठन प्रस्तों को सुन जाने की और रिश्टि की माई अग्रसर हुई है और इन साधे प्रस्तमों के उत्तर कठोपनिशब में एक कहान एक कठाक के माध। जिन से प्रस्ट किये है। कंशार सांकर ने सिधी साह्ता है कि जब्सकों ने कि एक सुध्र कुछ को कि जदने क pursuit जबी है जिसको समय जोरे कि लिए उस्प्रक्त कि अध्यान चाहिए पर जुस्ता सिंध नंचometer पमॉस्ति होना चाहिए जो उस मरं और फुसमो Who का मर्सी उद्दधालक को अथ्युनित डिश्ड हिर्शी उए राजा होई अथ्युनित अब हितियों कि महानुरं रशी को अर्मवान रजा जो रघाः हो सकता है इसलिए उच्चोचिक के जिसके तो पेहले को पुद्ड बने थे राजा राज पूत्र शेए और उसके पास सुन्यासी यूड़ि बद्द बन गये मागिर थे, राज कुल से थे, उच्च कोटी के राजा के पुत्र थे, और ते भी सन्यासी बन गए जितने भी सन्यासी योगी हुए उन्हों जीवन के भोग को भी समझा उन्हों जीवन के सन्यास मारक को भी समझा और ये दोनों एक से के पहलो है क्योंकि बिना भोग को समझे सम्यास समझाई ने राशता आखर सम्यास क्या जी है भोग की निवर्ति तर्ष्णाओं की निवर्ति तो भोग है सम्यास है आखर वे भोग कौन से जिसकी निवर्ति हो इसलिए मर्तियों को समझने के लिए जीवन को समझना जरूरी है अब जीवन को नहीं समझ सकते तो मर्तियों को नहीं समझ सकते मर्तियों क्या है, मर्तियों का सुरूप क्या है, मर्तियों का सौंधरी क्या है और मर्त्यों से हम किस पकार से आली दिन हो सकते हैं मर्त्यों से किस पकार से आबद हो सकते हैं मर्त्यों हमारा किस पकार से मित्र बन सकता है सखाव बन सकता है मर्त्यों के साथ हम किस पकार से समय बतीर कर सकते हैं मर्त्यों के साथ समय बतीर करते हैं कर दो और जब महस्य उद्दालग में ब्रामरों को एक लाख गाएं देने का मिरने किया तो उसमें मेदान में उन गायों को इकत्र किया और महस्य उद्दालग का इस पुछ नची केता था नची केता ने उन गायों को देखा और छोटासा बालक है अगर छोटासा बालक भी अपने आप में पूर्ण ज्यान अपने वाला आगप्ति होता है कोई बालक छोटा नहीं होता कोई बालक बरद्द नहीं होता आयू और मन दोनों अलग अलग तीज़ेंगे हैं है हो जती है कि किसी बाढ़क की आयू पांज वर्षकी हो उसकी मन की अरुस्ता ज्यान की वर्षका 100 साल की हो प्रलात की सारी देक वस साल की थी मनके पास दुग्ञान था वह सौ साल की आयू रहा और ऐसे कई बंदर हैं जिनके आयू तो सो साल की अश्री साल की निवे साल की है मगरम की बुद्धी उनका मन के वर पांच साथ साल का ही है इसलिए दोनों अलग लग मागे हैं यह जरूर नहीं है कि पांच साल के मन में भी पांच साल का मदद तो रखता हो पांच साल की बुद्धी रखता हो यह दोनों अलग लग सरनिया हैं इसलिए बुद्ध बुद्ध के मन में पूर ज्यान की एक सिंद्धा प्रफित होती है और बुद्ध के मन में भी एक बुद्ध चिपा हुआ होता है इसलिए साथ साल Cup के आयों के बाद व्रध तीप उसी प्रफार से आच्रं करने लग जाता जैसे वाल्याय करता है उसीरता से जिद करने लग जाता है खाने के लिए दौर में लग जाता है भूझ सोणी यह फूछ उद्धी रुनाब्वद्ध न है और नस्यकेटा के उठ पांक साल के झालता out को तो फो मैरे पिटा ऐन गायों को दान दे रहे हैं है मगर विए अत्यंत दूलवल पान उनके नांग गिर गए है कि उनका दूद नू लिया गया है अब उस सिती में हैं कि अब उनके थनों में से दूध नहीं निक нельзя शक्ता दूध कि एक एगी बूंद गारे के फनों से लिका लिझा जा चुकी है और उस आलाग में गारे पहुंच गई है कि अब यदि वे घर्मे रहती है तो कि वल चारा खाती है पानी बेती हैं मगर दूद नहीं दे सकती क्योंकि वर्द हो गई हैं क्योंकि वसक्त हो गई हैं क्योंकि अम्जूर हो गई हैं क्योंकि मर्चतु लिए बंद रही हैं और ऐसी गाये उन ब्रामों को दान दी जा रही हैं नसी किता सोचता है कि इन गायों को दान देने से कैसा दान होगा इन गायों को दान देखर कि ब्रामन इन गायों से क्या प्राफ्ट करेंगे जिनके मुँ में दान देंगे वे गाये क्या करेंगे जिनके धनों में दूद नहीं है उन गायों को वे ब्रामन लेके करेंगे जाए और मेरे पिता इतने स्वार्थी क्यों हो गई इतने घट्यास तरके निती क्यों हो गई एक बालत मेरे पिता के बारे में अगर ऐसा सूचता है तो उसका लिहाग सी साथ की आईउ के बराबर है और उस उद्द्द्रक का लिहाग उद्द्द्रक का चिंतन इम पंदर साथ की आईउ की तरह है वो यह सोचता है कि यह गायों मेरे करवें भाब सुलूप है अब इन गाउयों को टाम देदेनी चाहिए जिस से कि यह गंगी यह भाग मिटे इसकी जिरे में दूसरी ताजी और संदर दूढ देने वाली गायों को ला सकून। कि यहमारी मर्ié्ग अधियापन है कि हम जाल स्प्राइब उस चीज का देते हैं जो चीज दमारे मिल 1 कि यह मारे बुद्धी यह मारा त क्ट इमारी का छालम की दूता है कि हम पाउन ट्राइब का दीधेन जिस चीज की हमें को जान है तो जिस ऐसा दान देने का प्रियोजिन कुछ अर्थ नहीं रखता, को मैं तो नहीं रखता इसलिए शास्तों में तो यह सबस्त है कि दान बर दिया जाए जिए तुम्हें बहुत अधिक प्री हो अत्यमत तुम्हारे लिए आवशिक हो जिसके बिना तुम्हारा काम चल नहीं सकता उस चीज का दान दो वह दान देने के प्रत्रिया है, वह दान देने का धर्म है, वह दान देने का कर्दव्या है घर में जो बेकार पड़ी ही चीज है उसको दान देना अपने आप में कोई प्रियोजन नहीं रखता और इसी लिए स्ट बन रिया कन्यारा और द्ढैना पड़ी हो गई अब उस पिए की घर्मे को भी हो गिता नहीं है क्योंक्त ऑफ उस कन्या की रखवाने करना बहुत कठिन हो गया कि इसने उसका दान कर दिया जाए और दान करके आज मिस्सिंद हो जाता है कि मैंने एक यह अपनी बोज यह अपनी सुरुक्षा की जिम्मारी दूर्स रोकों सौंकती इसलिए तरशा सद्वना दान का तातपरिय। जो अत्मेंतफबूर हो जो आवशिक हो जो उपीयोगी हो जिसके और दाप नहीं चल सकता हो। दान उसका दिया जाने चाजिए है कि अगया और तो उद्दर दर्ग तो जानद देना चाहा था है। जिन गायों में तो नमदूद नहीं था, जो बच्छने पैदा नहीं कर सकती थी, जो मत्तुल्य थी, पंदची केता उन गायों को और अपने पिता की चालाकी को देख रहा, वो पांच साल का बालक ये मंधन कर रहा था, विचार कर रहा था कि क्या ये उचित है, क्या इसको द अनकूल है, और क्या ये परमपरा मेरे पिता से मुझतक और मेरे पीडियों तक जाएगी, तो क्या ये रुचित रहेगा, यदि इस दुर्बुद्दी को यहीं नहीं रुका गया, तो आने वाले पीडियां एक अजीब सी बीमारी से ग्रस्त हो जाएगी, और वे उस प्रक आप ये गाये दान में क्यों दे रहे हैं, इन गायों को डान देने से क्या लाग होगा, ये गाये तो उप्रद होई हैं, अब ये गाये सुन्दर बच्छडे उत्मन नहीं कर सकती, अब इन गायों की थनों में दूद नहीं हैं, अब इन गायों के सरी में मांस नहीं हैं, र ब्राहबन तो लाजच बस इन गायों को ले भी लेंगे या भहयर स से लेंगे कि राजा दान गी दे रहा है नहीं लेंगे तो कर लाजा दूख देऴ सकता है निधा नकळा कर सकता है मेश एहकं ए दान में बगर आप ये गायर बाज में क्यों दे रहें कि इन गारयों को दान देने का स्वारों है क्या ये उूचित है , क्या ये मरriet大 हमुल एक छोटा सा बालत , अगर पिण को ऐसा प्रस्तब करे , तो क्रूद आना सभावी है क्योंकि पिण तो स्थ्ष्ष्ष्ष्भ है मैं बड़ा हूँ मैं बढ़ा मुझे करना मिरा धर्म है इंन क्रद्प्या है मैं क्रूद कर-सकता हूं और रहां पर उस पर चोटे पर रघटी हैं जिस विक्ति की भूर पर दोश पर चोट रखती रही तो क्रूदित होता ही मिल्टी पर चोट प्रोदमी के संत्य को संत्य स्विकार करें में प्रोदमी नहीं आता कि मगर यह दि किसी के मंने पाफ है इन कि सबमने के जून आख है और उस पर प्रहाek जाए तो क्रोदमी आना सब्हा भी के उद्दाने के मन में भी एक कुब जी थी वो समझ रहा था कि मुझे इस गायों के इस मूँ को जो फालतु घास खा रही है जो फालतु पानी पी रही है जो ग्रत है इनको निकाह देना चाहिए ये चोर ये धूर्थता ये चल उसके मन में था और नची करता ने इसी चल पर प्रार किया इसी चल पर उम्ली रखी इसी घाव पर उसने उम्ली रखके पूछा कि क्या ये गाये दार देना उचित है उद्दानक को क्रोज आया और क्रोज के मारे आँखें लाज करके गुस्षे के द्वारा दूनों मुठ्चियों का भीच करके इस लिए कि ये जोटा सा बालत मेरे सामने खड़ा हो के जमान लड़ा था बड़े-बड़े महिपती जब मेरे सामने सिर्व उम्चा नहीं प्लाते तो इस लड़की की इतनी गुद्धी इतनी एंजिए कि यह मेरे सामने खड़ा हो मुझसे आँखें लड़ा कि बात करे इसको क्या मतलब है मेरे कारे में टाम लड़ा निखी इसको क्या जिरूत है जो मैं कर रहा हूं उसके बीच में जा रहा है जो दुन में कर रही है यह कौन होता है अब पुत्र भी है तो यह बीच में क्यों पड़ रहा है और उसने फटका दिया नच्छी के देना हाज जो टुटके प्रस्ट किया कि जदि इन गायों को जो बेक्राश सी गाये हैं इनको जदि आप दाम दे रहे हैं इसलिए दाम दे रहे हैं कि यह सर्व और आप की कि मि भारतुल्य मंझाओंगा फ्रशी तो क्या में भी बन ओर देंगा तो क्या फٌश्मिधा Consultantville जिसका उत्रव अपने आप में नहीं जिसका है हैं तो अगती करल कि कोड़ी भुड़े पुष्वाद रहा क्यों सान स्रीर्ल लाइसु olsun sia फका और मैं तुझी तुगा आम थों भास रूपस पम्म मैं तुजे भी दे लूगा मैं घिंगा आप किसे देंगे लुझे कौन करेा दान स लेीटे ॹाम मुझे दान विदेम गया तो गौ लेगा और क्रोध के वारे उद्दार रखेटा कि मैं तुझे मृत्यू को देता हूंगा, जा तू, मृत्यू के पास जा, उजा रखें तो क्रोध में ये बात पही, निची की तरह ने पिता की आग्या को सुखार किया, अंतर था दुनों में, बस क्रोध मैं था, बसांत मैं था, और क्रोध में आदमी का विवेक्षमा को जाता है, क्रोध में आदमी को ये घ्या नहीं रहता कि मैं क्या कह रहा हूं, किसको कह रहा हूं, जो अपने अंग है, जो पुत्र है, उसको ये दी, वो कहता है कि तुझे मृत्य को में देता हूं, इससे जादा क्रोध की सिदी क्या ब तब द्रन और आपके जो आजया दी है कि मैं उसके आजया का पानी करूँगा एक बार सूच तहुए दिए एसा कैसे कैदिया मेरे मुउस ऐसी गलती बात कैसे निगल दी वे पर्शेताक करता है वे हभ बुद्धी हो जाता है कि यमने क्या करदिया ये तुदची के दाथ प्रभुल्ब् कुर सही माल लिया है São ये तो मर्तियु पास जाने कि तयार हो गया है और उद्दाने के आँखो ना सुआ जाते है सरीर ठर्थरा में नगता है क्रोद तो समाफ हो गया उसको बेटे को अपनी गोदी में उठाया और दची किताइसर प्याप तक पहते हो कहा कि में तक रूद में कह लिए तो तो मेरा एक मात्र कुट्र है मैं तो जे मर्तियु को कैसे दे सब्सक्राओं ये तो संभवी देंगी ये तो मेरे मुँसे निकल गई बाद मैं तेर्प्रता हूँ तो मेरा बंस है तेरे मिना जीवन कार्फू मतलब प्रियोजन क्या होगा नहीं कि पर नकार्ट नहीं एक बार दान दी उचीद को वह कुछी प्रेंड ने की जाती है अब मेरे उपर अधिकार मोत्यू का है आपका अधिकार नहीं रहा जब एक वा आपके सम्द्र पर बिलीया के जाहा को ब्रेला भी सकते हैं आप मुझे बापिस घ्रशीट की मत दियूए दान को बापिस मत लीजिए इस में मर्ट्यू की दुरोड हूं अपने मुझे मर्ट्यू को सौट दिया है मैं मर्ट्यू के पास दरूंगा जो भी वह आखिया देंगे उस आखियता पालिख करना मेरा फर्द धर्व है कब्सक्तब यह अधर रख मौन था बस समझ नहीं पारा था कि में मुझे क्या निकल गया मैं समझ नहीं पारा था कि क्य मेरा और उसकर मेरा अधिकार क्या हो सकता है मैं तो मोर्टि को सब दिया द्युक्त कि और दूशी केता को खड़ा हो जाता है अंतें बार अपने प्राण करता है हाग जोरके प्रास्नर करता है कि में द्रनिय बागी हूं कि आप वीतले से पिता मुझे मिले यह मेरा सवागी है कि आप नुझे मुझे में दिया कि और मेरा उस्छी मर्त लिवत्ता यंदू के पास जाओंगा उनकी चल्लों में बैठाँ जो भी बेदेगे उसको स्विकार करूंगा यदि मेरे भागे में कुछ लिखा है तो मैं प्राट करूंगा और यदि मेरे भागे में कुछ नहीं लिखा तब भी यम्राद की धरोर है ये मेरे सरीर, मेरे प्राण में दिशेतना यम्राज जैसा भी चाहेंगे इस सरीर का इस प्लाण का उप्यों करेंगे और नची गेता वहां से तुइंत रवाना हो गया उद्धा रख टुखुटुखुटाज करहा आंकों तांसों धाला बैटी गई पिछिक्या भर गई गल्ला रुंट गया मगर अची गिता कि अधे पर उत्रभाव नहीं था वह समझे रहा था कि अब मैं उद्धा लगती धरोर दी रहा अब मैं मत्यू यम्राज की पूंजी हूँ मेरे सेरे पर मेरे प्लाणों पर यम्राज का दिता है और इसलिए मैं यम्राज को जी ग्यान और जेतना प्राट कर देगी कोशिश करूँगा मैं जी केता है पैडल जरता हुआ जम लोग पहुंचता है और मर्त्यू के द्वार पर खड़ा हो जाता है जी में पहली बार यह विशी गठना कटी एंब्रमान में इस गठना को समझने की जुरूत है प्रत्य व्यक्ति के द्वार पर मर्त्यू आती है और यहां पर मनुश्य स्वयम मर्त्यू के द्वार पर पहुंचा बिल्कु निप्रिश्दी बनी और यहां पहली बार यह बात हुई कि व्यक्ति स्वयम द्रवाजे पर पहुंच गया और जब बची केटा यम के द्वार पर पहुंचा तो यह मराज घर में नहीं और जो हिम्मत रॉंसरा रखता है जो सास रखता है जो तेज़े सिर्टा रखता है जो मौत को गले लंगाने की तयार होता है जो मौत के दर्वाजे पर पहुंच जाता है वहां मौत नहीं मिलती है मौट कायर हो Crown मिल जो कायरं दुफक करके द्रमें गुष जाते हैं सब्ट इसाल करुछ के द्रवार जो पहुंच आते वा मौ उंप marginalized कि यह इस्ट्रफिषण की एग मूप्र शोड है शीया अधाल आसज घ्रकर नम्चिकल मिल्टे माँ में नचेकिन हो जाता है Untyu के दौर पर मर्त्य वां उपस F cetझ में ञें क्योंकि मर्धियु कायrek प्राक होती हैं। जो ढ़ते हैं। जकी अब तर्श Kya नोमी वद्जी को शेक्रारी o Ф क्षियर दौकर करना घूशर क करना आप हैं। गवल्टियों के बीच में चीजर के बार निकल देग कोशिश करते हैं यह बहुंस का निमत रखते हैं तर्फिम्ट्यू आपको पास आए देशी क्योंकि आप खुद मुद्यू के पास जनने की कोशिश करता है मुद्यू वह उपस इसनी कोटिये मर्ट्यू को उसको कुछ ब यम्राज को दिखाएंगी देंगे तक तक मुझे बैठा रहूँगा घुदरवाजी पर बैठ रहा है यम की पत्नी यमी बहाराई एक बालक को देखा भूखा प्यासा उसने कहा कि तुम बोजन कर लो जो यम आई के तब मिल लेना उसने का नहीं है यह मेरा सरी मेरी पूझी तो यम की है यह म्राज की है मरत्यू की है जब आज देंगे तो मैं बोजन करूंगा अधिकार रूंगा है वो जैसा मुझे आके ने दिए वैसा आध्याता पांग करना में तक तर्म है मैं तब तक यहां बैठा रहूँगा जब तक वो नहीं आ जाते हैं और तीन दिन तक नचिकेता यम के द्वार पर भूखा और प्यासर बैठा रहा है यहां पर उनिस्वत का एक और मर्वमर सामने इस पस्थ है बब तीन दिन तक भूखा रहा और जो भूखा रह सकता है उसको मरत्यू प्राफ नहीं हो सकती है उपवास करना जीवन का मूर धर्व चिंतन और मिशिस्ता है कि उपवास के दोरा जीवन की पूर्णता प्राफ होती है उसने उफवास कि प्रवास की प्रण्प्र नहीं से प्ला मिशस्राञ होई इसलिए आहार को नियंत्रन प्राप्त करना जिरूरी है और जितना उपवास करेगा वह उतना ही जादा पूर तक ही और अगे सरोगा उसने बिना कुछ खाये वहां बैठा रहा उपवास किया और इसलिए बुद्ध ने महारी ने उपवास की परंपरा को और आगे बढ़ाया क्योंकि हमारा सरीर अपने आप में एक अध्वुत मेंत्र पूर्ण यंत्र है और इसलिए हम उपवास करते हैं तो तीन और चार पान दिन के बाद तो भूग लगती है चार बाद दिन तक तो हम भूग से ऐसी होते हैं बिना बोजन के रह नहीं पाते मगर उसके बाद हमें करने बूग की कोई इच्छा नहीं हो थी फिर भूग लेकि चटह दिन अमये बोजन करने की इच्छा होती नहीं क्योंकि शरीर अपने आप में हमारे अंदर जो अंदर जो बचा हुआ मांस है और उस मांस को प्रिड़ा करके शरीर अपनी सुर्ण शाओ कर डेता है यह स्री जीवन ने उसरीर ने उस मानस को ही बोजिन के लोगे सुकार कर लगा उसको पिला करके अपेशने को तीव दुखने का उश्रता देने का प्रेप जानू गड़ लगा यह तो उसकी दिसेस्ता थी जिए उस अफवास की प्रणपरा में उस लगेता में निस्चे कर लिया तुम करूंगा और यह उस प्रस्ने को पूचुंगा जीवन का मर्ण जीवन का उदेश जीवन नक्षय जीवन तरह दिए है ऑद कर दोत दिश्त की जर्जा कर रहा था और हएं यह बता रहा है आगे निट देन तक भूखा प्यासा यं के दौार पर पैठा रहा मृत्यु यहारा रहा है कि चौते दिन यह माए है तो उनकी पत्न यमीन ने कहा कि ब्रामन पुत्र तीन दों से भूखा प्यासा दर्वाजी पर बैठा है ऑorn और कर्दमर है कि पहले आती गोड़िन कराएं मैं पद्रिम करें मकरें अती जो बिना नेगे यह अधि descub सुद्वा मुझत कराएं जो इसंगा करने इस शच्छारें कारें शिचा आए और क पतल कि हमार समय तजार हैं हर छन उनके आने की प्रदीक्षा करें यह बाहर आए निची केता खड़ा हो गया है यह ने कहा कि मुझे ग्यात हुआ है तुम टीन इन से भूगे प्यास में दर्वाजे पर खड़े हो क्यों खड़े हो क्या चाहते हो ऑ चाहते हो क्या इच्छा है कि तुम क्यों आए हो it a bye मेरे पिता ने आपको सौंग किया है अभी सरीर पर मेरे मन पर मेरे प्राणों पर मेरी चेत्ना पर आपका अदिकार है आप जो भी toe जैंगे ममसि का अधा पाल करणा औरा आप हे फिंहीं से आया हूं मेरा मेरा एनधीस और यहे तो नैटस और Черãy कि मैं उस दिश्दय को जानना चांता हूं कि झिसकी से मात र मरथु से परे वह सकते हैं किस क्रिया मैं आप पर विजय कर सके ऐसी क्या सती है कौन सा चिंदम है कौन सी शादमा है जब ने कहा कि तुम तीन दिन से मेरे दरवाजे पर भूखे प्यासे बैठे रहे हो तुम तीन वर्दान मान जो और मैं तुम्हें तीनों बर्दान दूंगा निच्छिता में कहा कि यदि आप मुझे वर्दान देने के लिए आतुर ही हैं यदि आप वर्दान देना ही चाहते हैं तो पहला वर्दान तो ये दीजिए कि मेरे पिता को कभी कुरूद नहीं आए विस सांध और स्रेज भाव से रहें और स्वर्ण प्रक्रति से सांधी से बिना ग्रोध किये जीवन यापन करें उनके जीवन में सुख और स्रभाद के हो बड़ा अर्भूत वर्दान था अपने लिए कुछ नहीं माला उन्हों माला कि मेरे पिता अग्रोध ही हूँ जैसे मैं अग्रोध ही हूँ क्योंकि अग्रोध से ही जीवन की पूर्णता पाईदा सकती है जो ग्रोध कर लेता है वह बीच में स्माप्त हो जाता है वत्त खड़म हो जाता है गुझ रिति को खायवट कर देता है, मार देता है, मुझ कुझ का ये बूसरा रूप है, जिसinde के डिळै़ द्भेड़े होते हैं, कुझ की वजए से होते हैं, महा पार्त तरी रमान हुआ आज प्रोशियों के लिए दिविले होते हैं, मार भीड होती है, इसके मूल में क्रोध है, क्रोध नहीं है तो फिर मर्तियों गईए, और मेरे पिता जिरूर मर्तियों को प्राफ हो जाएंगे, क्योंकि उनके पास क्रोध बहुत ज्यादा है, इसलिए है यह मनाज, जदि आख मुझे बर्दान देना चाहते हैं, तो पहला बर्दान दीजिए को मेरे पिता अख्रोध हो, उनको ख्रोध नहीं आए, मैं जीवन को सांत प्रकृति से बैठीद करें, सर्ल तरकिय से बैठीद करें, चाहे कोई गाली के दें, जबराज, आप प्रका करके, मेरे पिता को अत यवराज ने तथास को कहा, तुम्ने वास्तों में इए उत्तम कारिये संपन्द किया है, और यहां उप्निशदे पाहत मर्म की बाट पैता है, जो तुम पर क्रोध करता है, उसकथ भी तुम पर क्रोध करो, पिता ने नचिकेता के पर क्रोध किया, काली जी, यम को दे दिय मुद्य को दे दिया पिर बिन्ची करता के हैदेर में उनके तिक्षिमाभाव था पिर विस्टेम मंने रहा हिसे उसक्रोध करने वादे विक्ति पर में रहे हुए हो गिक मिड़ी जिवन का मर्व है को फू सब की यही तो व्याक्षा है कि जो हमारा अहित्य Сोचे जो में गाली दे जोию हमें मारने के लिए तेयाओ हो जाये जो हमें हम्हान कोเด दें के लिए हो जाए उस उस पर भी हम करोना की वर्ष्ट्री करते रहें उस पर भी हम तया करें उसके लिए भी हम अच्छा ही सूचें नजीकेदा ने ऐसा ही किया जब ने कहा कि तुम दूसरा बर्दान भी मांगो नजिकलेगा मैं खहा कि यदि आप मुझे दूसरा बर्दान देना चाहते हैं तो मुझे अगनी विद्या दीजिए जिस विद्या के द्वारा मैं जीवन की पूरता प्रात्त कर सकूँ मुझे खूब कुछ अगनी विद्या के द्वारा मैं अपने जीवन को अगनी वाई बना सकूँ क्योंकि उस अगनी में स्वरुप में ही मेनी जीवन की कोनता समझ मुझे है है यह पर कमेश्र powin cost ने एक बहुत मैंत्यकूण बाते ह450 हमारा सरीर इस लिए पूस्ष्ण है स्वस्थ है इसलिए छीवित है कि ओफफब्स वाएल है अग्न 30 प्रदाम है जिस समय अग्न 30 प्रदान त внеш हो जाती है शरी ठंडा हो जकता है सरी इतन childhood तब तक सरीर मुर्तियों को प्राथ हो इनी सकता है। और दुची के यहां बहुत एक मर्म की बात बूच लेता है। बहुत बहुत बात बूच लेता है। वह कहता है कि मुझे इस अगनी विद्या को शिखाए। जिसके द्वारा मैं निरंतर अपने हवय में अपने शरीद में अपने प्राणों में अगनी को प्रजक्ट बनाए रखूँ। और यह प्राण अगनी होनी चाहिए। प्राण अगनी का द्वारा मतलब है प्राण को अगनी में बना देना। है कि एक दमें दोन है चैतनी में अभड कि मैं कि छत्म और खत्म हो जाये में कि मिरा हो फिर mai जोट्हकर्मों हो सकूने जीवन की चाहिव में जाए कर देशरा निकल सके मेरे चारत वाभा मंदरYour कन सके में जीवन के उन मर्मों को स्पष्ट कर सकूँ जिन मर्मों के द्वारा जिन सथ्यों के द्वारा जिन तथ्यों के द्वारा जीवन को पूरता दी जा सकती है पूरे संसार को एक ज्यान एक चेतना एक सेश्टा दी जा सकती है और वास्तों में अगनी विद्या जीवन की सेश्टम विद्या है जिसमें अगनी विद्या को प्रात्व कर लिया उसके जीवन में और कोई विद्या प्रात्व करने की आपशिता ही नहीं रही और को विद्या जीवन के जिरूरी है ही नहीं क्यों अगने विद्या का दाट प्री यह है कि हम सही अर्थों में ब्रह्म में बन सकें एक सामानी मनुस्य से ब्रह्म तक पहुंचने की क्रिया को अगनी विद्या का गया है अधिनिद्या का दाग प्रिया कि उन मंत्रों के माद्यम से उस चेतना के माद्यम से उस प्रिया के माद्यम से इस सरीर को अगने पुझ बना दिया जा अत्यनत सांथ, अत्यनत सर्व, अत्यनत देजश्वी, अत्यनत महत्त पूर्ण और ऐसा अजिविकी ये रुठित्व जिसमें क्रोज नहीं हो जिसमें छल्ड नहीं हो जिसमें पाथ नहीं हो जिसमें पाथ नहीं हो जिसमें पाथ नहीं हो जिसमें पाथ नहीं हो जिसमें पीचाथ नहीं हो और ऐसा पेज़ों से पुंज तो ही जीवन की महानता कहा जाता है हैं महापुस्ट बदने कि यहीं तो परिवासा है कि इसी को देवरत तो कहा जाता है इसी को सेंट्सत्र तो कहा जाता है इसी को रिश्त तो कहा जाता है कि निची के तंदें दूसर वर्दान अत्यम्त में तो पूर मांगा उस अगनी मंत्र के माध्यन से अंदर की प्राणाग्णी को प्रजुद्ट किया जा सकता है यह देपी शरी में जठराग्णी है और जठराग्णी का दाग्प्री है कि जो कुछ मैं बोजन करता हूं वह प अधराणह को जीरत बना हिर रखने के लिए प्राणाग्णी की जिरूत है और प्रत्रीयक के सरीर में प्राणाग्णी तो है मंगर बुझ्य हूई है उसमें जयत्सा नहीं है उसमें हम्र्टीक बैसी हुई कि हमारे अगर्म कोई बस तो पड़ी है एम उसका उप्योग जान सज्चार जैसे प्रच्वित कीया जाए है कि और अब घरनाजनी प्रधिक्त खोगी नहीं और यह जो अए सब्सक्राम सेपड़ को सकती तब तक क्यों म्रत्यू को नहीं जी सकता रूदृ को जीटने के लिए लिए अमर्थ Арक्त कहने के लिए जोड़ा प्राणागनी को प्रदिल करें प्राणा सतंब प्राणत्वं पूरवदांत्वं पूरवदामारे प्रशी की बाणी वेज में स्पर्श्ट होती है कि कि अगर मेरे जीवन का स्वपाति हो तो मेरे प्राणागनी प्रदिलित हो जाने जो बुजी हुई है जो सांत है मेर उस प्रएडल करके मैं जीवन के उन रहंसियों को दोंड़ सकूं जिसको मार्दियम से जीवन के स्विव PLAYS आपराक्फ और मैं इस मलिन देर खुछ मते कर सकूं मैं वाफिस योवण मानं बन सकूं फूर्थ इतन सकूं कि लोग मुझे देखे और ऐसा पषक्र की वास्तर में पुर्षय तो क्या होता है ृस्ति तो क्या होती है अपने अभीतिय स्वंदरिय प्राइब कर सकूं और बूर्षय पर अंद्रीय आतर प्रता दूसरे को समुरुद करने की कला प्रणगनी के मातिन से संभव है और जो वास्तमी अध्वी की योकी सन्यासी होते हैं उनके चैड़े में एक विशेश प्रकार का प्रभाद इफेक्ट होता है जो दूसरे को देखता है और सामने वाला समोईत हो जाता है उस चैड़े को बोल प्रणगनी जावट होने पर ही संभव है और लाखों क्रोड़ों व्यक्तियों में से किसी एक की प्रणगनी प्रणगनी प्रणित हो सकती है और प्रणगनी प्रणित हो सकती है गुरू से जान दिया सकता है तो क्योंकि इस अपनी को प्रणगनी की क्रिया तो जानते हैं व कैनि अद्विटीय मंत्र क्रिए के माद्य म्से संफंध किया जा सकता है एक विशिस्थ क्रिया हैं है और प्रतित me all today कि स्थमें रूहर आतो हो अदान उताम ये चौता भीज़वा पूर्वक्तन साथ पूर्वत गदम ये पाज़व भीज़वा और इस प्रकार से इन सो भीजों का उच्छाण करना लोम और विलोम गती से प्रतिक प्रिया के माध्यम से जाम्या के सामने मुद्राइश पृष्ठ करना हो इन मुद्राओं के माध्यम से उन वीजों का संपर्थ श्रीम्त करना अपने आपे प्रानाद में को प्रजवित करना है और जब ये प्रानाद में प्रजवित होती है तो अपने आप में चेरे पर एक चेतनेता प्रात हो जाती है अपने आप में आँखों में एक रोशनी प् प्राणानी प्रजृत करने के दोनों तरीके हैं खुद मुद्राओं और मंत्र के मार्जम से और किसी अधुनियर योगी के आसिवाद के महारति मसे लिए जैसा यमने आसिवाद लेकट के नची केता की प्राणाकनी प्रजुत की नजेगे तोम नंत्र का उच्छान नहीं किया तरब प्रणाग्नि में प्रजुत हुई इसलिए हुआ कि हमने उसके 80 वाद लिया अ पर 80 वाद दिने का ताक्री है कि मेरे पास जो प्रणाग्नि प्रणी प्रणुत है उसमें करने से कुछ हिस्सा मैं तुमानी प्राणा निंप उस्ट ऐसे कि दोनौ मिलते हैं मिलते ही जो ज़ल जाका 그럿 हुए कि उसी प्रताश जिसके प्राणा निंप नहीं है कि उसके पास जताए है और रुष जिपरू कि पास आते अतर ना guiding कि अए हैं कि प्रमा दूंप डिर्द हो जाए है और रूसरे क्रिया मंता मात्यम से खिए सो और क्रियों को क्रिया की मात्यम से उच्छान करें लोंगति नृउंगति से उचीछा और दोनुंगते माजम सनूसी मर्धास निर्ण तर्जब करने के क्रिया से भी प्राण के भी रस्ति चाह बहें नंबा है कि ले महें भी इसाथ ठीस अब चलुक्र करके भी कई उफ्रकर योग्यास सदिशी ऑन्ने प्राण प्राड़ने प्रिविक है कर सकता है और दूसर रास्ता भी जहां गूरू के आशी दवार कि मार्जम से गुरू के समें बिटा करके क्योंकि गूरू तो एक जलता हुआ दिया है जो रोज से बिखे रहा है और तुम्हारा दिया तेल तो भरा हुआ है मैं उसको रोस्ति नहीं है यह दिया खुद पास जाए और पास जाते जाते चाहिए एक सूत बर्भी गैप रहे गया एक सूत बर्भी अंतर नहीं गया तब भी दिया नहीं जलेगा दिया जलने के लिए ज़रू है कि वह बुजा हुआ बिया बिलकुर उस दिये से मिल जाए दोनों का ट alkaline दोनों मिलेगा दोनों का एक दूसरे मिलने की क्रिया से दिया जलेगा और सLT चाही, गुरू की कितनी सेवा करे मगर पास जांए और उस थिरन तक पास जाए जहां डोनों मिल जाएं जब से इसे पूलूंग्री метा मतलब है उसके प्राणा निन जल जा ती है उसकी प्राण स्टेत्तमा जन जाती है ड्म कर तो अपने एक अर्वितिय योगी बन सकता है यहां ने भी उसको आशिवा दिया नेची के ताँ को मैं तो याशिवा देता हूं ते निप्राणानी प्रजुनित हो तौकि प्राणानी प्रचित होने का ताठ्प्री है अब तुझे मृत्यू प्लाक नहीं हो पाईगी और मर्चुत उपर द्वट्र नहीं माँ सकती अब पूर्ण योगंग बाल बना रहकर मर्थिय। परेजा सकते हैं हैं क्योंकि दिया मर्थिय। नहीं है, मालो महश्ट भी नहीं है, माज पुरणन भी नहीं है, माल बर्र?", मृटक regain क्योंकि हम मृतु से भीक हैं और हिमारे पास यह फिर में किसी बार की चंता भी नहीं है यापका बुड़ापा और रोग उस मर्चू के द़ौर है इस मर्चू के अने की पहली जब रोग आता अब मर्तियों आस पास आ रही है पेलिक दस तक है कि सुभन पत्य हम क Celebrant कर रहा है कि जब मर्तियों आने की स्टेज होती है म्र्तियों कि और सौ बार दैजर पर ठकट करती कर्ती कभी तकलीष के कारण कि बीमारी के कारण, कभी आख में दर्द है, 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 कभी सुनें, किस दी कमजोर हो रही है, कभी एद एक जड़कन कम हो रही है, ज्यादा हो रही है, तो ब्रट विसल हो रहा है, ये स होची तो धिरेत संन्ने की आवाज कम होती है तो कहने मैं रही हो जाता है चछी कन करेने मैं पर महत tempt do Stick में गर अजित की प्रहना की प्रइब हो जाती है तो स्प्राणा की में यद लिए कुड़ा आपके हस् gehe compr होD呀 So around पूर्टी खोछना कुछ रहता आप लिए धीन भुड़ा पार रहता हमोई हम उन्माट रहते हैं सिख्यूं U जपल्प परहुं सहुशक है तो इसा हुवा है यह में नेका कि तो मि स्व करी को ने तेरे अनुपूर हैं तो चाहएगा तो म्रुत्य आए थी तू रहा है और मर्चु ने आएगी, तो आण फ्रक भी नहीं आए गाए है जए म्रच नहीं आए थीगलówi ब्लॉद बढ़ोओज भी कुछ जहीं है है पुल ब्रहुमान का एव भाग बन जाता है पूंड लुमाद करो एक को अधियुक्त है यह ने का कि तुझे सा वर्दान बढ़ा अधिन मांगा है मैं तुझे कहता हूं कि तुम इस तीसे वरदान मांगने की हट सोर दे दे में लाखों गायट में देदेता हूं मकर यह वर्दान मत मांग। नसी बीटर ने कहा कि जो मैंने मांगा है नहीं प्राप्ष करना चाहता ह। यह नहीं कहा कि भुझे अ जितना भी तू चाहे मैं सुर्ण आभूसरों का धेर हुआ देर्ड को या मत नहीं हुआगओं। इस वर्दान को मत मांग। कि निग्ची कि अधिने का धिने स्वरणद्रे को डिके क्या मुझा है तो समाकते हो जाएका कि वाद में बेशिर के साथ ही अपने आपके व्याथ हो जाएगा मैं तो उस भ्रम्य विद्ध्या को जाना चाहता हूं जो आपने अमर्तु है जो अपन अमर्त कंदं है जो अपन आपने सद्धासं है जो अपना आपने पूलता है जो अपना को ओर लगता है फिर उसको परलोगन करने बसा तो सुझ कि एक तरीयो को माँंदे मैं तुझे असन्किषर फॉर्ण रिस्तियां और सुन्द रिस्तियां जिता मुझे दिसका तुम भूब कर सकता है मगर शुद्द को मत प्राक्ट कर यह प्रदाव मत महंग कि जो चीज मुझे चाहिए कि वही मुझे प्राप्त नहीं हो तो मैं अजान वजान सुमिरस्त्रियों को लेकर कि भी क्या करूंगा उसकी क्या प्रूज़न होगा और यहां अपनिशतकार एक नवीन गूर्ण रहिसे को सप्ष्थ करता है कि पुछ्च गोटि की विद्या प्राप्त करने के लिए गुरू कहीं पासर फैंकता है कि रोपन देता है यह विद्द्..., तुर्ट शाहार रए थै लुघ स。 मैं तुह ऊर्बी समय साहतंु दे रहे हैं, मैं तुम्हें अफ्सरा चौह साहते रहे हूँ , God Almighty है, अपकनी अपको तर्बी directly सबस्ब्त करने लुघ से त्यूट है। मैं उट्वर तो यह गुरू के लिए क्योंकि अगर ऐसा गुरू नहीं करें तो फिर अपात्र को कोई विद्देश ली जाए जो जो योग ये शिश्य है जो कर्मड शिश्य है जो अपने आप में अद्वितिये शिश्य है वह प्रलोग नहीं आते उनका एक रक्ष होता है एक उदे से होत जाता वह सुन्दुरोइत्रियों को प्राःत रोग जाता है मगोर जो बीश में लूग जाता है जो गुरू के इस्पकार के आजी न्वाश से या गुरू के इस्पकार के प्रळूपन से ग हिससे सिबीच परनों से तो समिने चाह है ये यह वह वां आब ऑप रखे यहां यह से प्लख्ठक प्लाक्ट करने का विज़ाजी में अंत्राम करने में पर्लोवनों से पर्या हुआज प्लाक्ट करने पाथ फिरों प्लोवन में घित जाता है तो उससे जए जदा असक्त तु इससे जजदा घटियासी से तो बनी मदा इसलिए उसकी परिषा लेन ही जिनुद्री है उसको अन्य उसको दॉक्ता जरू कूल सE एफसे जरूरी होती है मुलु तो एक पासा खेंटता है एक चाना की बढ़ता है कि एक प्रजुबन देता है और गुलु देते हैं गुरु प्रलोभन देता है विसके पाज़न वहाँ अगर आप मुझेई दें तो भ्रम प्रण्धिया यी जहाता है कि हम बहुत प्रसुन ओते हैं कि मैं तुम्हें ब्रम दित्या दिए रहा हैं। साथ कुछलम में साचंदियम योगन आफें concentrate को अपने अपने पूर्ण दर्क्त बन हो कि हो आप में पूर्ण स्व्रह यै इस ख Din assum Trung डरता को भी थान सार्ट वरं जीवन को पूर्ण तासे ब्रम्त तो मैं बनू तुम मेरे पास आया है मुझे गुरू बनाया है मुझे अपना को सौंपा है मैं तुझे अपने आसिरवार के द्वारा में ब्रह्मिध्या की में दे रहा है असिर्वट वा भी मंत्र के दोराने सिसी दोनीन दुनिंकर से गुरू से उस पुर्म निद्या को जान सकता है मंत्रों का और क्रियाओं के दौरा मी पर जीदी प्रसुन्मन हो तो आशिवा दे identically प्रूण। बिलमवय पूर्वरमसी बना सकता है यहां ऐसा ही रही है है कि उसे इसले पर आश है कि आशिता है और ऑसफोसर मुझान के पर्पर्पराइब्रक्ण में 我們 स्यूंगां है आपने मेरी परिवनता है इसे को तंसरेगां करते हैं स्थ्धास्व क कर द बुद्ध करता हुआ इस विद्धा को जानने के अभिष्यत बनता है जो लिस्टेप लेता है मुझे विध्या जानी है तो दोनों तरीकों से जाल सकता है उस मंत्र को शीख कर जो ब्रह्म विध्या से समन्ध है ब्रह्म दीक्षा प्राप्त करके पूर्ण सुरीर को चेटनिता प्राप्त करके उन क्रियाओं के माद्यम से, मोद्राओं के माद्यम से, उस मंत्र को निरंत्र जब करने के माद्यम से, उस ब्रम्धिद्या को प्राप्ट कर सकता है, जो जीवन की सेश्टम विद्या है, अध्विकिये विद्या है, जिस विद्या की तुर्णा इस विश्व में हो ही नहीं सक इसलिए तो प्रश्न को सोड़ा जार रामिया होते हो भी उसको योगी शोग कहा गया तो बहुत में भी योग की कला जान लेता है तो योग में भी भोग को देख लेता है वह अपने आप इसप्राब होता है जैसा कमल जल्द के अंदर रहता हुआ भी निलत रहता है ठीक उसे अजिए आप जीवने इस ब्रह्मित्या को प्राफ करें नची केटा बने पूर्ता प्राफ करें यहां को एसने आप इस ने आप